नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है takshshilaacademyjodhpur के यूटयूब चैनल पर। दोस्तों आज अपन करेंगे पटवार। पटवार से रिलेटेड एक बहुत ही अच्छा सब्जेक्ट है जिसका है मैथमेटिक्स। उस मैथमेटिक्स में बहुत नवीनतम पैटर्न पर आधारित अभी कुछ टॉपिक्स डाले हुए हैं और उसी पर अपन जो टेस्ट सीरीज आपके लिए लेके आए हैं, पिछले प्रतियोगी परीक्षा में वही क्वेश्चन आए हुए हैं, पटवार 2013, 2011, उसमें से ही वही क्वेश्चन आपके लिए टॉपिक वाइज लेके आए हैं। दोस्तों लगातार बने रहे, वीडियो को अंत तक देखें। अपन बिल्कुल बारीकी से सोल्व करेंगे, बिल्कुल जीरो लेवल से लेके अपन हाई लेवल तक चलेंगे और सारे जो प्रश्न अपने स्लाइड आपके ऊपर स्क्रीन पर जो आएगी उसको आप भी लगातार साथ में करते रहें। चले अपन पहले क्वेश्चन की ओर, और, और पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। एक एयर कंडीशनर तथा टेलीविजन के मूल्यों में सात अनुपात नौ का अनुपात है। यदि टेलीविजन का मूल्य एयर कंडीशनर के मूल्य से आठ हजार रुपये अधिक हो तो टेलीविजन का मूल्य कितना होगा? दोस्तों अनुपात दे रखा है, टेलीविजन का मूल्य दे रखा है, टेलीविजन का मूल्य कितना होगा एयर कंडीशनर का। तो एयर कंडीशनर और टेलीविजन का अनुपात दोस्तों दे रखा है, एसी और टीवी का जो अनुपात दे रखा है वो सात अनुपात नौ दे रखा है दोस्तों, सात अनुपात नौ। यदि टेलीविजन का मूल्य एयर कंडीशन के मूल्य से आठ हजार रुपये अधिक है, यानी टेलीविजन का मूल्य दे रखा है और एसी का मूल्य उससे आठ हजार रुपये अधिक है दोस्तों, यानी नौ माइनस सात बराबर जितना आएगा दो, वो अपना अधिक कितना हो जाएगा, आठ हजार रुपये अधिक है। तो दोस्तों तो अपन को आगे करना है और आगे जो दे रखा है यानी दो बराबर आठ हजार है, तो एक अनुपात बराबर कितना हो जाएगा दोस्तों, आठ हजार बट्टा दो करेंगे तो एक का अनुपात अपने पास में आ जाएगा, एक बराबर हो जाएगा चार हजार। अब पूछा अपने जो पूछा गया है वो टीवी का मूल्य पूछा गया है, टीवी टेलीविजन का मूल्य यानी जो टीवी दे रखा है इसका मूल्य कितना होगा। तो इसका जो अनुपात अपने पास में दे रखा है नौ, यानी एक अनुपात बराबर हो गया अपने पास में चार हजार, तो नौ अनुपात बराबर कितना हो जाएगा दोस्तों, यानी नौ इंटू चार हजार करेंगे तो कितना हो जाएगा दोस्तों, नौ चौके छत्तीस। तो ये जो है ये टीवी का मूल्य है। पहला ऑप्शन दे रखा है सत्ताईस हजार, दूसरा ऑप्शन दे रखा है छत्तीस हजार, तीसरा ऑप्शन दे रखा है पैंतालीस हजार और चौथा ऑप्शन दे रखा है चौपन हजार। अपना जो आंसर आया है वो है छत्तीस हजार। जो ब ऑप्शन बी दे रखा वही अपना क्या है, सही आंसर है। चले अपन दूसरे क्वेश्चन की ओर, और स्क्रीन, स्क्रीन पर दूसरा क्वेश्चन आपके ये रहा। एक थैली में दोस्तों क्या दे रखा है, एक थैली में पांच रुपए दो रुपए और एक रुपए के सिक्के हैं जो क्रम से चार अनुपात पांच अनुपात छः के अनुपात में है। यदि थैली में कुल रुपए दो सौ सोलह है, यदि थैली में कुल रुपए दो सौ सोलह है तो थैली में पांच रुपए के सिक्कों की कितनी संख्या होगी? बहुत बढ़िया क्वेश्चन है दोस्तों, ऐसे क्वेश्चन हर बार पटवारी के एग्जाम में आते हैं और इस बार भी आने की हंड्रेड परसेंट संभावना है। अच्छे से करें, साथ में करते रहें। अब यहाँ पे जो थैली में सिक्के दे रखे दोस्तों, पांच रुपए और दो रुपए और एक रुपए ये दे रखे। एक थैली में पांच रुपए, दो रुपए और एक रुपए के सिक्के दे रखे हैं। यहाँ पे ये सिक्के, अब सिक्के तो दे रखे हैं, अब सिक्कों को जो अनुपात दे रखा दोस्तों वो अनुपात कितना दे रखा है आपके, अनुपात दे रखा चार अनुपात पांच अनुपात छह। सिक्कों की संख्या दे रखी है, अनुपात दे रखा है दोनों का और अपन को निकालना है। तो दोस्तों हमेशा अगर इस तरह का आता है तो इन दोनों का आपको मल्टीप्लाई करके एक अनुपात प्राप्त करना होता है। तो एक अनुपात पांच चौक हो गया बीस, अनुपात पांच दूनी हो गया दस और छह इंटू एक करेंगे तो छह। मेरे पास में एक अनुपात आया दोस्तों बीस अनुपात दस अनुपात छह। इन तीनों का टोटल करेंगे तो बीस और दस होते हैं तीस, तीस प्लस छह होते हैं दोस्तों छत्तीस। तो मेरे पास में एक जो अनुपात का टोटल योग आया वो आया कितना दोस्तों, छत्तीस आया। कुल राशि अपने दे रखी है, यहाँ पे कुल राशि दोस्तों दे रखी है, कितनी दे रखी है, कुल जो राशि दे रखी है वो है दो सौ सोलह रुपये। ठीक है दोस्तों, कुल राशि दो सौ सोलह दे रखी है। ठीक है, ये आपने अब जब कुल राशि दो सौ सोलह दे रखी है, अपने पास में टोटल अनुपात छत्तीस आया, तो एक अनुपात के लिए अपन निकालेंगे, यानी छत्तीस अनुपात के लिए कुल राशि है दो सौ सोलह रुपये। तो एक अनुपात के लिए राशि दो सौ सोलह बटा छत्तीस, तो दोस्तों छत्तीस दो सौ सोलह बटा छत्तीस करेंगे तो कितना आएगा जल्दी से बताएं मेरे को। यहाँ पे आप काट के छः से देख सकते हैं, छः छः छत्तीस होता है, फिर छः से काटेंगे छः तिया अट्ठारह, अट्ठारह और जो बचेगा वो इसमें लग जाएगा, तीन हो जाएगा तो छः छक्के छत्तीस। तो कितना आ गया दोस्तों, ये काटेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा छत्तीस से ये छः बार काटा, ये छत्तीस, ये छः, और उसके बाद में वापस छः से छत्तीस कटेगा तो कितना आ जाएगा छः। तो मेरे पास में एक बराबर आ गया छः, यानी एक अनुपात बराबर जो कुल राशि आई है वो कितनी आई है छः। और अपने जो पूछा गया है वो कितना पूछा गया दोस्तों, पांच रुपए के सिक्के, यानी यहाँ पे जो पांच रुपए, ये देखो ये रुपए हैं, देख रहे हैं रुपयों के सिक्के, पांच रुपए के सिक्कों की संख्या, पांच रुपए का जो अनुपात दे रखा दोस्तों यहाँ पे कितना है चार, एक अनुपात बराबर आया अपने पास में छह, तो चार अनुपात बराबर कितना आ जाएगा दोस्तों, चार इंटू छह, तो कितना हो जाएगा ट्वेंटी फोर। क्या ऑप्शन में पहला है? पहला ऑप्शन दे रखा बीस, दूसरा ऑप्शन दे रखा बाईस, तीसरा ऑप्शन दे रखा चौबीस और चौथा ऑप्शन दे रखा दोस्तों छब्बीस। तो जो ऑप्शन चौबीस दे रखा है स, वही अपना क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। चले नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, और नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। योग दे रखा, तीन संख्याओं का योग दे रखा दोस्तों, अच्छे से आप खुद साथ में करें। तीन संख्याओं का योग दे रखा, कितना दे रखा है जल्दी से करें। तीन संख्याओं का योग तीन सौ बानवे है। पहली तथा दूसरी संख्याओं का अनुपात दो अनुपात तीन है तथा दूसरी एवं तीसरी संख्याओं का अनुपात पांच अनुपात आठ है। तो पहली संख्या क्या है दोस्तों? यहाँ पे आपके पास में पहली संख्या, ये दूसरी संख्या और ये तीसरी संख्या। जैसा पर्सन बोलता है उसी तरीके से अपन को आगे बढ़ना है, मन से कुछ नहीं करना, उसी तरीके से आगे बढ़ेंगे। यानी पहली और दूसरी संख्या जो दे रखी है उसका अनुपात दे रखा है दो अनुपात तीन, यानी यह पहली संख्या है इसका अनुपात दो और ये दूसरी संख्याओं का अनुपात है तीन। फिर दे रखा तीसरी तथा चौथी संख्याओं का अनुपात दे रखा है पांच अनुपात आठ, ये रहा दूसरी और ये रहा तीसरी संख्याओं का अनुपात दे रखा पांच अनुपात आठ। दोस्तों यहाँ पे अनुपात दे रखा, लेकिन जो दूसरी संख्या है उसके दो अनुपात प्राप्त हो रहे हैं अपने पास में, एक तीन और एक पांच। लेकिन अपन को निकालना पहला, दूसरा और तीसरा, इन तीनों का कंबाइंड अनुपात निकालना। जब इन तीनों का कंबाइंड अनुपात निकालना, हमेशा ध्यान रखें, पहला, दूसरा, फिर दूसरा, तीसरा दे रखा है, इन दोनों का आपस में गुणा करेंगे तो पहले का अनुपात प्राप्त होगा और लास्ट की दो संख्याओं का गुणा करेंगे तो तीसरे का अनुपात प्राप्त होगा, और जो बीच की दो संख्या दे रखी है इनका गुणा करेंगे तो अपने पास में सेकंड जो संख्या दे रखी है उसका अनुपात प्राप्त होगा। तो ये पांच दूनी दस, पांच तिया पंद्रह और आठ तिया चौबीस। तो दोस्तों मेरे पास में एक अनुपात प्राप्त हुआ है, वो अनुपात हुआ दस अनुपात पंद्रह अनुपात चौबीस। तो दोस्तों इन तीनों का टोटल करें जल्दी से साथ में, इन तीनों का टोटल करेंगे तो कितना आ जाएगा दोस्तों, टोटल करेंगे तो 49। आप खुद देख सकते हैं कैसे आएंगे, चार और पाँच नौ, ये हो गया मेरे पास में नौ, दो एक तीन और एक चार, ये हो गया चार। तो टोटल मेरे पास में आया दोस्तों 49। अब तीन संख्याओं का योग, यानी पहली, दूसरी और तीसरी, ये तीन संख्या है, इन तीनों संख्याओं का योग दोस्तों दे रखा है। तीनों संख्याओं का योग कितना है दोस्तों, तीन सौ बानवे।
तीनों संख्याओं का योग दे रखा तीन सौ बानवे और पूछा कौन सा है दोस्तों, पहली, दूसरी, उसके बाद दूसरी तथा तीसरी संख्याओं का अनुपात है। तो पहली संख्या जो यहाँ पे अपने पास में तीन जो अनुपात प्राप्त हुए उसमें जो पहला अनुपात है ये कितना है दोस्तों, दस, यानी यह पहला अनुपात है, यही पूछा है तो ये हो जाएगा दस अनुपात, टोटल अनुपात की संख्या हो जाएगी फोर्टी नाइन इंटू आपका जो तीनों संख्याओं का योग जो दे रखा वो हो जाएगा तीन सौ बानवे। इसको सोल्व करें, जल्दी से इसको सोल्व करें। दस बट्टा उनपचास इंटू तीन सौ बानवे कितना आएगा दोस्तों, जल्दी से सोल्व करें आप। अगर आप इसको सात से काटेंगे तो सातों सात ही गुण पचास, इसको काटते हैं तो सात छंग बयालीस और सातों पंजा पैंतीस, यहाँ हो गया मेरे पास में पाँच, पीछे बचे चार, यहाँ मैंने चार दिए, फिर हो गया भैया सात छंग बयालीस, यानी इसको मैंने काटा सात से तो ये छप्पन बार कट रहा है और ये सात बार कट रहा है, फिर मेरे पास में यहाँ सात है और यहाँ छप्पन है तो सातों आठ ही छप्पन, तो यहाँ पर मेरे पास दोस्तों कितना आ गया दस इंटू आठ, और दस इंटू आठ कितने होते हैं दोस्तों अस्सी। ऑप्शन में अस्सी दे रखा है, पहला ऑप्शन आपका साठ, दूसरा ऑप्शन है अस्सी, तीसरा ऑप्शन दे रखा है सौ और चौथा ऑप्शन दे रखा है एक सौ बीस। तो दोस्तों अपने जो अस्सी निकाला वही ऑप्शन में आया हुआ है, तो जो सेकंड है ब वही अपना राइट आंसर है। दोस्तों चिंता ना करें, ऐसे ही क्वेश्चन पिछली बार आए थे, इसी के इर्द गिर्द घूमकर आपके सारे प्रश्न आने वाले हैं और आपको लगातार इसी तरह से सोल्व करना है। हमेशा ध्यान रखें, पिछले प्रतियोगी परीक्षाओं में जो क्वेश्चन आए हैं उसको एक बार जरूर सोल्व करें, ठीक है, उसी के बाद में आगे बढ़ें। नवीनतम जो पैटर्न लाए हैं पटवारी में उसी के ऊपर अपन सारे के सारे क्वेश्चन कर रहे हैं, ये ध्यान रखें। चलें नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दोस्तों ये रहा, पचास का कितने प्रतिशत। दोस्तों बहुत अच्छा क्वेश्चन है, साथ में आप करते रहे। पचास का कितने प्रतिशत कोष्टक दे रखा है दो सही एक बटा चार प्लस एक बटा चार है। तो दोस्तों पचास का कितने प्रतिशत पूछा है, तो देखो जल्दी से सोल्व करें। ये मेरे पास हो गया पचास। हमेशा ध्यान रखें अगर मैथमेटिक्स में का के की अगर आता है तो वो जो सिंबल है उसमें हमेशा क्रॉस यानी गुणे का निशान से प्रदर्शित करेंगे, ये आप अच्छे से नोट करें। तो पचास का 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 मतलब हो गया गुणा, उसके बाद में कितने प्रतिशत, कितने का मतलब हो गया इमेजिन, मानना पड़ेगा अपन को, तो अपन मानते हैं पचास का एक्स, प्रतिशत का मतलब हो गया बट्टे सौ, तो पचास का एक्स प्रतिशत बराबर, ठीक है। उसके बाद में दे रखा है कोष्टक में दो सही एक बट्टा चार, दो सही एक बट्टा चार प्लस उसके बाद में दे रखा एक बट्टा चार, इसको अपन को सोल्व करना है।
दोस्तों ये मैंने लिखा 50 का एक्स प्रतिशत बराबर चार दूनी आठ, आठ प्लस एक होता है नौ, नौ बट्टा चार प्लस में एक बट्टा चार। तो दोस्तों अपने जो अपनी स्कूलिंग जो भी आपने करी उसमें अपने बिल्कुल ये वाले इस तरह के अपने सोल्व किए हैं, आपको ये इस तरह के क्वेश्चन सोल्व करने आते हैं। आप भी कोष्टक में जिस तरह के दे रखे हैं उसको आप सोल्व करें, जितना जल्दी सोल्व करेंगे उतना जल्दी आंसर आएगा। तो दोस्तों इसको मैंने सोल्व किया है तो 50 का एक्स प्रतिशत बराबर, इसको मैंने सोल्व किया लेसे पे, इन दोनों का लेसे पे लिया तो आ गया चार, और यहाँ पे हो गया इसके चार का भाग दिया एक बार तो नौ प्लस एक हो गया मेरे पास में दस। तो दोस्तों इसको अगर मैं सोल्व करता हूँ तो दो से काटता हूँ तो ये पाँच, और ये दो से काटता हूँ तो चार, यानी पाँच बटा पचास इंटू एक्स बटा सौ बराबर पाँच बटा चार। एक जो लेवल यानी उसको सोल्व करने के बाद में जो अपने पास में संख्या प्राप्त हुई है, अब उसका अपन को गुणा करके x निकालना, तो हमेशा ध्यान रखें जिस साइड से x को निकालना है उसको वहां रखें और उसके साथ में जो भी संख्या दे रखी है उसको दूसरी साइड के अंदर भाग में लेके जाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे मेरे पास में x ज्ञात करना है मेरे पास में, यानी 50 इंटू एक्स है, ये 100 आ जाएगा इस इधर, तो यहाँ पे हो जाएगा पाँच इंटू सौ बट्टा चार। यहाँ तक दोस्तों यहाँ पे मेरे पास x निकालना, तो ये सौ संख्या 50 है, ये भी कहाँ चली जाएगी, बिल्कुल नीचे चली जाएगी, तो चार इंटू कितना हो जाएगा 50। तो दोस्तों एक संख्या ये आई है, अब इसको आपको काटना है, 50 दूनी ये हो गया 100 और ये दो दूनी हो गया चार, तो पाँच बट्टा दो कितनी आई दोस्तों, x बराबर आई मेरे पास में पाँच बट्टा दो। एक संख्या आई है x बराबर पाँच बट्टा दो, पाँच बट्टा दो आई ना दोस्तों, जल्दी से देखें दोस्तों यहाँ पे अपन ने काटा तो यहाँ दो आएगा, ये दो आएगा, पाँच बट्टा दो आएगा, तो यहाँ पे जो चार जो संख्या दे रखी है वो है दो, यानी पचास दूनी हो जाएगा सौ, ठीक है, ये दो से ये दो कट जाएगी और यहाँ पे अपने पास में आंसर आ जाएगा पाँच प्रतिशत। तो पहला ऑप्शन दे रखा दो पॉइंट पाँच प्रतिशत, दूसरा ऑप्शन दे रखा पाँच प्रतिशत और तीसरा ऑप्शन दे रखा सात पॉइंट पाँच प्रतिशत और चौथा ऑप्शन दे रखा दस प्रतिशत। तो दोस्तों जो पांच परसेंट दे रखा है आपका ब, वही आपका क्या है, राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा दोस्तों। एक कार विक्रेता ने, दोस्तों जल्दी से करें साथ में लगातार, एक कार विक्रेता ने एक कार अंकित मूल्य के चार बट्टा पांच मूल्य में खरीदी, यानी अंकित मूल्य इसमें दे नहीं रखा, अंकित मूल्य के चार बट्टा पांच मूल्य में खरीदी तथा उसे अंकित मूल्य से 12% अधिक में बेच दी, उसका लाभ प्रतिशत कितना होगा? तो दोस्तों उसमें से पूछा है लाभ प्रतिशत कितना होगा। तो दोस्तों यहाँ पे एक कार अंकित मूल्य के या अंकित मूल्य नहीं दे रखा है तो अपन क्या करेंगे, एक मानेंगे, यानी माना अंकित मूल्य। दोस्तों यहाँ मान लेते हैं अपन अंकित मूल्य अपने पास में 100, अंकित मूल्य के चार बट्टा पांच के अंदर खरीदी, तो अंकित मूल्य अपने पास में है 100, 100 का चार बट्टा पांच कितना हो जाएगा दोस्तों, ये हो जाएगा पांच दूनी दस, बीस इंटू चार करेंगे तो चार दूनी आठ, ये हो जाएगा अस्सी। तो उसने एक कार विक्रेता ने कितने में, चार बट्टे पांच का मतलब हो गया अस्सी निकाला, तो अस्सी रुपए में उसने अंकित मूल्य अस्सी रुपए में खरीदी, ठीक है, तथा अंकित मूल्य से 12%, अंकित मूल्य अपन ने माना कितना, अंकित मूल्य अपन ने माना 100, उसका 12%, 12% अधिक, 12% अधिक, वो भी अंकित मूल्य, अंकित मूल्य है 100, 100 का अपना 12% अधिक का मतलब हो गया 112, 112 रुपए अधिक में बेच दी, तो उसका लाभ प्रतिशत कितना होगा? जल्दी करें, साथ में करते रहे। तो ये अपने पास में आया, तो पहले अपन निकालेंगे लाभ, तो इसको लाभ कितना हुआ दोस्तों, अस्सी रुपए में खरीदी और 112 रुपए में बेची, तो कितना हो जाएगा 112 माइनस अस्सी, एक सौ बारह माइनस अस्सी करेंगे तो कितने आएंगे जल्दी देखें, अस्सी बीस हो गए सौ और बारह, तो कितने हो जाएंगे दोस्तों थर्टी टू, यानी उसको लाभ कितना हुआ, बत्तीस रुपए का लाभ हुआ। अब अपन को निकालना लाभ प्रतिशत, लाभ प्रतिशत निकालने के लिए आपको पता है लाभ जितना होता है उसमें जितने के अंदर उसने खरीदा है उसका, तो लाभ प्रतिशत अपन को निकालना है, तो जितने के अंदर लाभ प्रतिशत का मतलब है उसका लाभ कितना हुआ बत्तीस, फिर उसने कितने रुपए में ओरिजिनल खरीदी, अस्सी रुपए में, तो बत्तीस बट्टा अस्सी, और प्रतिशत का मतलब हो गया सौ से गुणा, तो बत्तीस अपॉन अस्सी इंटू सौ, एक जीरो से एक जीरो कर जाएगा, आठ का भाग इसमें देखे देखें, आठ दूनी सोलह, आठ दिया चौबीस और आठ चौक बत्तीस, ये काट दिया मैंने चार बार, तो चार इंटू दस करेंगे तो दोस्तों कितना आ जाएगा चालीस। लाभ प्रतिशत जो दे रखा है चालीस, पहला ऑप्शन है पच्चीस प्रतिशत, दूसरा ऑप्शन तीस प्रतिशत और तीसरा ऑप्शन है पैंतीस प्रतिशत और चौथा ऑप्शन है चालीस प्रतिशत। यानी जो चालीस प्रतिशत ऑप्शन डी दे रखा है वही अपना राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दोस्तों ये रहा, एक शहर की जनसंख्या, दोस्तों क्या दे रखा है, एक शहर की जनसंख्या बीस हजार है, प्रथम वर्ष में इस जनसंख्या में दस प्रतिशत की वृद्धि होती है, द्वितीय वर्ष में पंद्रह प्रतिशत की वृद्धि हुई, उसके बाद तीन सौ व्यक्ति अन्य शहर में चले गए, तो वर्तमान में शहर की जनसंख्या कितनी है? दोस्तों ध्यान रखें, पटवार 2013 के एग्जाम में आया हुआ है, यही क्वेश्चन पटवार 2013 में आया हुआ है और इसी तरह की क्वेश्चन जो है आपके आने वाले एग्जाम में संभावना बनती है, तो आप साथ में इसको करते रहें। क्या एक शहर की जनसंख्या, तो दोस्तों जनसंख्या कितनी दे रखी है? बीस हजार, ठीक है, ये है शहर की जनसंख्या। जनसंख्या अपने पास में दे रखी है दोस्तों बीस हजार, ध्यान रखें टोटल दे रखी है बीस हजार। प्रथम वर्ष में जनसंख्या में दस प्रतिशत की वृद्धि होती है, इसी के अंदर टोटल जो जनसंख्या दे रखी है इसमें कितने की, दस प्रतिशत की वृद्धि, यानी जो दस प्रतिशत की वृद्धि का मतलब हो गया सौ में दस परसेंट वृद्धि करेंगे तो एक सौ दस और प्रतिशत में हो जाएगा अपॉन हंड्रेड। फिर द्वितीय वर्ष में पंद्रह प्रतिशत की वृद्धि, सेम उसको ही आगे गुणा करेंगे और द्वितीय वर्ष में अपन को पंद्रह प्रतिशत की वृद्धि करनी है। यहाँ पे निकाल लें कितने टोटल जनसंख्या है, ठीक है, इसको अपन को सोल्व करना है दोस्तों। ये चार जीरो दे रखा, दो जीरो दो, ये हो जाएगा दो से दो, दो इंटू एक सौ दस इंटू एक सौ पंद्रह। दोस्तों इनको सोल्व करें, ग्यारह दूना बाईस, दो सौ बीस इंटू एक सौ पंद्रह, इसको सोल्व करें, दो सौ बीस इंटू एक सौ पंद्रह करेंगे तो कितना आ जाएगा, जल्दी से निकालें। इसको सोल्व करने पे आ रहा है मेरे पास में पच्चीस हजार तीन सौ, पच्चीस हजार तीन सौ। और दोस्तों यहाँ पे दे रखा है तीन सौ व्यक्ति अन्य शहर में चले गए, यानी जो निकाला है अपने पास में जनसंख्या उस पच्चीस हजार तीन सौ में से तीन सौ व्यक्ति अन्य शहर में चले गए, तो पच्चीस हजार तीन सौ में से अपन को तीन, तीन सौ लेस करना है। जब तीन सौ लेस करेंगे पच्चीस हजार तीन सौ में से तो कितना हो जाएगा दोस्तों, पच्चीस हजार। तो पच्चीस हजार, तो वर्तमान में शहर की जनसंख्या पूछिए और वर्तमान में तीन सौ व्यक्ति जाने के बाद में कितना बचता है, पच्चीस हजार। तो पहला ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है चौबीस हजार, दूसरा है पच्चीस हजार, तीसरा है छब्बीस हजार और चौथा है सत्ताईस हजार। तो दोस्तों पच्चीस हजार यानी सेकंड ऑप्शन जो बी दे रखा है वही अपना राइट आंसर है। दोस्तों लगे बढ़ते हैं आगे और अगली, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर यह रहा। चेतन ने एक घोड़ा, दोस्तों जल्दी देखें, चेतन ने एक घोड़ा आठ हजार पांच सौ अस्सी रुपए में बेचकर, कितने में दोस्तों, पांच आठ हजार पांच सौ अस्सी रुपए में बेचकर चार प्रतिशत का लाभ कमाया।
घोड़े का क्रय मूल्य कितना होगा? पटवार एग्जाम 2013 का प्रश्न है दोस्तों, और ये क्वेश्चन बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आप ही साथ में सोल्व करते रहें, ध्यान रखें प्रैक्टिस करना बहुत जरूरी है। अगर आप मैथमेटिक्स में प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो कोई भी सवाल सोल्व नहीं कर सकते, तो साथ साथ में आप प्रैक्टिस भी करते रहे। तो चेतन ने एक घोड़ा कितने में दोस्तों, चेतन ने एक घोड़ा आठ हजार रुपए में बेचकर लाभ कमाया। तो दोस्तों उसका क्रय मूल्य है अपन को निकालना है, तो अपन क्रय मूल्य है इसको इमेजिन कर सकते हैं। क्रय मूल्य माना क्रय मूल्य कितना हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पे हो जाएगा एक्स, ठीक है। चेतन ने एक घोड़ा इतने रुपए में बेचकर चार प्रतिशत का लाभ कमाया, तो घोड़े का क्रय मूल्य कितना होगा, अपन को एक्स दोस्तों निकालना है, ठीक है। यह है क्रय मूल्य अपने पास में एक्स, ठीक है। उसके बाद में उसने लाभ कमाया इतने में बेचकर, इसका कितना परसेंट लाभ है, चार परसेंट का मतलब है एक सौ चार बट्टा सौ बराबर उसका विक्रय मूल्य कितना हो जाएगा दोस्तों, आठ हजार पांच सौ अस्सी। क्रय मूल्य दे रखा है और क्रय मूल्य पे उसने चार परसेंट का लाभ कमाया, यानी एक सौ चार बट्टा सौ बराबर विक्रय मूल्य दे रखा है आपके पास में आठ हजार पांच सौ अस्सी, ठीक है। अब क्रय मूल्य अपन को ये निकालना है, तो दोस्तों जब अपन को x into एक सौ चार बराबर आठ हजार पाँच सौ अस्सी और ये सौ है जो कहाँ चले जाएंगे, इधर चले जाएंगे, तो हो जाएगा ये, और अपन को ज्ञात करना x बराबर आठ हजार पाँच सौ अस्सी इंटू सौ बट्टा एक सौ चार। तो दोस्तों इसे सोल्व करें जल्दी से, बड़ी संख्या दे रखी है पर सोल्व आपको ही करना है, जितनी प्रैक्टिस करेंगे तभी आपका आंसर निकलेगा। जल्दी सोल्व करें तो x बराबर कितना आ जाएगा, इसको सोल्व करेंगे आठ हजार दो सौ और पचास, इसको गुणा भाग आपको जल्दी से साथ में करें। और पहला ऑप्शन दे रखा आठ हजार दो सौ पचास, दूसरा दे रखा आठ हजार दो सौ साठ, तीसरा आठ हजार दो सौ सत्तर और चौथा ऑप्शन दे रखा आठ हजार दो सौ अस्सी। तो आठ हजार दो सौ पचास जो पहला ऑप्शन दे रखा वही क्या है, राइट आंसर है। बढ़ते हैं आगे और नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दोस्तों ये रहा। एक थैली में सिक्कों की संख्या दे रखी है और सिक्के इस बार पैसों में ले रखे हैं, ये ध्यान रखें रुपए में नहीं है, पैसों में ले रखे हैं। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। एक थैली में पच्चीस पैसे, दस पैसे तथा पांच पैसे के सिक्के का अनुपात दे रखा एक अनुपात दो अनुपात तीन में है। यदि थैली में कुल तीस रुपए हैं, दोस्तों थैली में इस बार तीस रुपए हैं, तो उसमें पांच पैसे के सिक्कों की संख्या कितनी होगी। पटवार एग्जाम दो हज़ार तेरह का प्रश्न है और ये आया हुआ इसी के इर्द गिर्द घूम के। इस तरह के क्वेश्चन हमेशा पटवार के अंदर हंड्रेड परसेंट आए हैं और इस बार भी आने की संभावना है। थैली में सिक्कों की संख्या दे रखी होगी, अनुपात दे रखा होगा और जो सिक्के दे रखे हैं उसमें से एक सिक्कों का मूल्य पूछ लेगा। तो इसमें भी यही है। तो टोटल थैली में जो सिक्के दे रखे हैं दोस्तों ये दे रखे पच्चीस पैसे, ठीक है, फिर दे रखा दस पैसे और पांच पैसे। ये पैसों के अंदर दे रखा दोस्तों सिक्कों की संख्या, ध्यान रखा पैसों में सिक्कों की संख्या। फिर उसका अनुपात दोस्तों कितना दे रखा है, यह ध्यान रखें, अनुपात कितना दे रखा है, अनुपात दे रखा है एक अनुपात दो अनुपात तीन। मैंने बताया इस तरह के जब क्वेश्चन आते हैं तो जो सिक्कों की संख्या दे रखी है और जो अनुपात की संख्या दे रखी है दोनों का मल्टीप्लाई यानी गुणा करेंगे पहले तो, तो पच्चीस और एक इसका गुणा करेंगे तो आ जाएगा मेरे पास में पच्चीस, दस इंटू दो दस दूनी बीस और पांच तिया पंद्रह। तो दोस्तों मेरे पास में एक अनुपात आया है, वो आया पच्चीस अनुपात बीस अनुपात पंद्रह, ठीक है। इन तीनों का जल्दी से आप टोटल कर लें। टोटल करने के बाद जल्दी से देखें, इन तीनों का टोटल किया तो पच्चीस और बीस कितना हो जाएगा, पैंतालीस और पंद्रह हो जाएगा दोस्तों साठ। तो तो मेरे पास में एक अनुपात प्राप्त हुआ है वो है साठ। और टोटल कहने का मतलब है थैली में कुल रुपए, दोस्तों कुल रुपए कितने दे रखे हैं जल्दी से देखें, कुल रुपए दे रखे हैं तीस रुपए। यहाँ पे पैसों में सिक्कों की संख्या दे रखी है तो जो तीस रुपए दे रखे हैं उन तीस रुपए को अपन को कन्वर्ट करके पैसों में लाना है। तो एक रुपया बराबर सौ पैसे होते हैं तो तीस रुपए बराबर कितने हो जाएंगे दोस्तों, तीन हजार पैसे, ठीक है, ये हो जाएंगे तीन हजार पैसे। दोस्तों एक अनुपात जो दे रखा है अनुपात, टोटल अनुपात, टोटल अनुपात अपने पास में साठ प्राप्त हुआ, ठीक है। तो यहाँ पे साठ अनुपात बराबर टोटल सिक्कों की संख्या है तीन हजार, तो एक अनुपात बराबर हो जाएगी तीन हजार बटा साठ, इसको काटेंगे और छह पंजे तीस, तो एक बराबर मेरे पास में आया, एक अनुपात की संख्या आई है कितनी दोस्तों, पचास। जल्दी से देखें, एक अनुपात की संख्या मेरे पास में आई है पचास, ठीक है। यहाँ पे आपसे पूछा गया है पांच पैसे के सिक्कों की संख्या कितनी होगी, तो यहाँ पे दोस्तों पांच पैसे दे रखे हैं, उसका अनुपात कितना है, पांच पैसे के सिक्कों का अनुपात दे रखा है तीन, और मेरे पास में एक अनुपात बराबर आया पचास, तो मैं तीन अनुपात बराबर कितना हो जाएगा, तीन इंटू पचास करेंगे तो कितना हो जाएगा दोस्तों, डेढ़ सौ। तो यहाँ पे ऑप्शन है आपके पास में, पहला ऑप्शन दे रखा है पचास, दूसरा ऑप्शन दे रखा है सौ, तीसरा ऑप्शन दे रखा है डेढ़ सौ और चौथा ऑप्शन दे रखा है दो सौ। तो जो डेढ़ सौ ऑप्शन दे रखा है स, वही अपना क्या हो जाएगा, राइट आंसर है। चले नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, पांच हजार रुपए का दोस्तों कितना, पांच हजार रुपए का वन पॉइंट फाइव वर्ष में चार प्रतिशत वार्षिक दर पर चक्रवृद्धि ब्याज कितना होगा, जबकि ब्याज वार्षिक दे हो, जबकि ब्याज है जो कितना वार्षिक दे हो। तो दोस्तों देखें इसमें मूलधन कितना दे रखा है, मूलधन दे रखा है इसमें पांच हजार रुपए, रेट ऑफ इंटरेस्ट यानी दर कितनी दे रखी है दोस्तों, चार प्रतिशत वार्षिक। फिर इसमें समय, समय जो दे रखा है वो कितना दे रखा है दोस्तों, समय दे रखा है वन पॉइंट फाइव, यानी डेढ़ वर्ष इसमें समय दे रखा है। डेढ़ वर्ष को अपन एक सही एक बट्टा दो भी लिख सकते हैं, ठीक है। अब इसमें पूछा है आपसे, जबकि ब्याज वार्षिक देय हो पर चक्रवृद्धि ब्याज कितना होगा। चक्रवृद्धि ब्याज पूछा है जो जल्दी बताएं, साथ में आप करते रहें, सोल्व करेंगे अपन मिश्रधन पहले। मिश्रधन, मिश्रधन बराबर क्या हो जाएगा, मूलधन into one plus rate of interest दर बटा सौ, अब ऊपर आ जाएगा समय। ये एक सूत्र होता है दोस्तों मिश्रधन निकालने का, मूलधन इंटू वन प्लस दर बटा सौ, ऊपर आ जाएगा समय, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे अपन को मूलधन आपके पास में दे रखा है पांच हजार into one plus rate of interest आपके पास में दे रखी है चार प्रतिशत अपॉन में सौ, और समय आपके पास में दे रखा है डेढ़ वर्ष, ठीक है। अब इसको आपको सोल्व करना है दोस्तों, पहले जो बीच में दे रखा है उसको आपको सोल्व करना है, ठीक है। तो यहाँ पे दे रखा है एक वर्ष और आधा वर्ष, ध्यान रखें इसको सोल्व करते हैं तो एक सौ चार बट्टा सौ, इसमें आ जाएगा एक सही एक बट्टा दो। इसको दोस्तों आगे सोल्व करेंगे तो यह जो एक दे रखा है पहले जो वर्ष यानी डेढ़ वर्ष दे रखा, पहले एक वर्ष का अपन को लिखेंगे, एक वर्ष का हो जाएगा रेट ऑफ इंटरेस्ट एक सौ चार बट्टा सौ, और जो अगला आधा वर्ष दे रखा है उसके अंदर रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या हो जाएगी, आधी हो जाएगी। तो चार वर्ष जो दे रखा है उसका आधा हो जाएगा दो, एक सौ दो बट्टा सौ। तो दोस्तों यहाँ पर जो मिश्रधन अपन को निकालना है, मिश्रधन निकालें जल्दी से, ये च-, अ, तीन जीरो दे रखा है उसमें से ये अपना कट जाएगा, ठीक है। फिर उसके बाद में पाँच इंटू एक सौ चार इंटू एक सौ दो अपॉन में कितना आ जाएगा दस, पाँच दूनी ये हो जाएगा दस, इसको सोल्व करेंगे तो आ जाएगा दो पाँच दो, तो यहाँ पे फिफ्टी टू इंटू एक सौ दो। तो दोस्तों इन दोनों का जल्दी से गुणा करें, बावन इंटू एक सौ दो जल्दी से गुणा करें और बताएं कितने आ जाएगा। इसको सोल्व करेंगे तो अपने पास में आ जाएगा मिश्रधन बराबर पाँच हजार तीन सौ चार। तो ये मेरे पास में एक मिश्रधन आया दोस्तों, पाँच हजार तीन सौ चार मिश्रधन आया। लेकिन प्रश्न पूछ रहा है जबकि ब्याज वार्षिक देय हो, चक्रवृद्धि ब्याज कितना होगा? तो ब्याज पूछा है तो चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात करना है अपन को। चक-, चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात करने के लिए दोस्तों क्या हो जाएगा, मिश्रधन माइनस मूलधन। तो यहाँ पे मिश्रधन आपका कितना दे रखा है, मिश्रधन अभी अपन ने निकाला है, टोटल मिश्रधन अपन ने निकाला है, मिश्रधन माइनस हो जाएगा मूलधन। तो, तो दोस्तों यहाँ पे ब्याज मिश्रधन अपने पास में दे रखा है 5304 अपन ने निकाला है यार मिश्रधन, और मूलधन यहाँ पे दे रखा है 5000। ठीक है दोस्तों, तो 5304 में से 5000 माइनस करेंगे तो अपना ब्याज प्राप्त हो जाएगा। तो इसमें से 5000 लेस करेंगे तो कितना आ जाएगा, 304। क्या आपके पास में ऑप्शन में 304 है? पहला ऑप्शन 304, दूसरा ऑप्शन 308, तीसरा 312 और चौथा ऑप्शन 316। तो जो पहला ऑप्शन दे रखा है 304 वही क्या है अपना राइट आंसर है। चले नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, और नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा दोस्तों। 11 परिणामों का औसत दे रखा है, जल्दी से आप भी करते रहें मेरे साथ में, जितनी प्रैक्टिस करेंगे तो मैथमेटिक्स में आप बहुत अच्छे से सारे क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे। तो क्वेश्चन दे रखा है 11 परिणामों को औसत दे रखा है दोस्तों 50, यदि प्रथम 6 परिणामों का औसत है 49 तथा अंतिम 6 का औसत दे रखा 52, तो छठा परिणाम ज्ञात करें। दोस्तों बहुत अच्छा क्वेश्चन है, जल्दी से देखें। इसमें दे रखा है पहले 11 परिणामों का औसत, जब औसत दे रखा है और टोटल संख्या और उसका औसत दे रखा है तो उस दोनों का आपस में गुणा करना है। पहले ध्यान रखें, 11 परिणामों का औसत दे रखा है आपके पास में कितना दोस्तों, 11 परिणामों का औसत है 50। इन दोनों का गुणा कर लेंगे कितना आ जाएगा, 11 इंटू पाँच, ग्यारह पानी पचपन, ये हो जाएगा 550। प्रथम 6 परिणामों का औसत है 49, तो प्रथम 6 इंटू औसत करेंगे तो अपने पास में प्रथम 6 का आ जाएगा, 6 इंटू उनपचास करेंगे तो दोस्तों कितना आ जाएगा, जल्दी से करें, 6 इंटू उनपचास करें आप साथ में, कितना हो जाएगा दो सौ चौरानवे। क्या आ रहे हैं क्या, देखो नौ छह नमा नौ छंगे चौपन की चार हासिल की पांच, छह चौके चौबीस और पांच हो गए उनतीस, बिल्कुल सही है। फिर अंतिम छह का औसत दे रखा 52, तो दोस्तों अंतिम छह का औसत, ये प्रथम छह है, ये अंतिम छह, ध्यान रखें प्रथम छह का औसत और अंतिम छह का औसत। तो अंतिम छह इंटू बावन करेंगे तो दोस्तों कितना आ जाएगा, जल्दी अंतिम छह इंटू बावन करें तो कितना हो जाएगा, छह दूनी बारह का दो हासिल की एक, छह पंजे तीस और एक इकतीस, यानी तीन सौ बारह। अंतिम छह का औसत बावन है, दोनों का गुणा किया तो प्राप्त हुआ तीन सौ बारह। ठीक है, तो छठा परिणाम अपन को निकालना दोस्तों, ये कितना हो जाएगा छह और छह, ये टोटल बारह संख्याओं का औसत, यानी बारह संख्याओं का टोटल जो औसत है इन दोनों को अपन को जोड़ेंगे तो जोड़ेंगे तो तीन सौ बारह प्लस दो सौ इन दोनों को जोड़ें दोस्तों कितना हो जाएगा, चार और दो कितना हो जाएगा छः, नौ और एक दस की सुप हासिल की एक, ठीक है, दो और तीन, तीन तीन छः। तो मेरे पास इन दोनों का जोड़ आया 606। टोटल अपने पास में 12 संख्याओं का औसत है और यहाँ पे दे रखा 11 संख्याओं का औसत और पूछा है छठा, यानी छठा परिणाम ज्ञात करें। तो टोटल का मतलब है इन दोनों का जोड़, ठीक है, फिर माइनस के अंदर कितने करेंगे 550, तो माइनस के अंदर 550 करेंगे तो कितना आ जाएगा दोस्तों 606 माइनस 550 करो जल्दी से कितना आ जाएगा, आ रहा है ना बिल्कुल छप्पन, देखें छः में से जीरो गया बिल्कुल छः, ठीक है, फिर यहाँ पे एक उधार दिया, दस में से पाँच गया कितना हो जाएगा पाँच, और पाँच में से पाँच गया जीरो। तो यहाँ पे मेरे पास में एक संख्या प्राप्त हुई है वो ही है 56। तो जो छठा परिणाम आया वो आया मेरे पास में 56। पहला ऑप्शन है चौपन, दूसरा है छप्पन, तीसरा ऑप्शन पचपन और चौथा ऑप्शन है बावन। तो कहने का मतलब है जो छप्पन दे रखा है ब, वही अपना क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। चले नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दोस्तों ये रहा। ए की ऊंचाई, यदि ए की ऊंचाई बी की ऊंचाई से 20% कम हो तो बी की ऊंचाई ए की ऊंचाई से कितने प्रतिशत अधिक होगी। पटवार एग्जाम 2013 का क्वेश्चन है, इस बार भी आने की पूर्णतः संभावना बन रही है दोस्तों ऐसे क्वेश्चन की। तो जल्दी से बताएं इसका क्या आ जाएगा जल्दी से। ए की ऊंचाई दे रखी है, ठीक है, ए की ऊंचाई बी की ऊंचाई से 20% कम हो तो बी की ऊंचाई ए की ऊंचाई से कितने प्रतिशत अधिक है। ध्यान रखें दोस्तों, कमी दे रखी है तो एक सूत्र होता है हमेशा, कमी अपॉन हंड्रेड माइनस कमी इंटू सौ। अब दोस्तों यहाँ पे दे रखा कितने प्रतिशत की कमी है, बीस, तो ये मेरे पास में हो गया बीस, यहाँ पे मैंने लिया सौ माइनस कितनी कमी है बीस प्रतिशत की और इंटू सौ। जल्दी से इसे सॉल्व करें, बीस अपॉन अस्सी इंटू सौ, ठीक है दोस्तों जल्दी से करें, दो को इससे काट देते हो तो चार, ठीक है, इसको सोल्व कर दें तो पच्चीस बार कट गया तो कितना आ जाएगा पच्चीस प्रतिशत। ठीक है दोस्तों, पहला ऑप्शन है पच्चीस प्रतिशत, दूसरा ऑप्शन है बीस प्रतिशत, तीसरा बाईस पॉइंट पांच प्रतिशत और चौथा ऑप्शन है तीस प्रतिशत। तो दोस्तों जो पच्चीस प्रतिशत यानी जो पहला ऑप्शन है वही अपना राइट आंसर है। इसी तरीके से आपको सोल्व करना है, थोड़ा शॉर्ट भी करें, कुछ ट्रिक से भी करें। अगर आपको ट्रिक से अगर नहीं आता तो कोई प्रॉब्लम नहीं, ज़्यादा चिंता ना करें, जो आपको ओरिजिनल मेथड आता है उससे करें, लेकिन एक्यूरेसी का बिल्कुल ध्यान रखें। एक्यूरेसी का मतलब जो आपको आ रहा है उसी को आपको सोल्व करना है, ठीक है। चलें आगे नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दे रखा है बहत्तर सौ यानी सात हजार दो सौ रुपये पर चार परसेंट वार्षिक दर से आठ माह का साधारण ब्याज होगा। बहुत अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, ठीक है। बहत्तर सौ यानी कितना मूलधन दे रखा है दोस्तों, यहाँ पे मूलधन आपके पास में दे रखा है सात हजार दोस्तों, ठीक है। रेट ऑफ इंटरेस्ट का मतलब दर आपके पास में दे रखी है चार प्रतिशत की, ठीक है, और समय दे रखा है आठ माह दोस्तों, आठ माह। अब आठ माह को आपको क्या करना है, इसको आपको ईयर के अंदर कन्वर्ट करना। तो आठ महीना को अगर वर्ष में कन्वर्ट करना है तो बारह का भाग देंगे, तो यहाँ पे आठ बट्टा बारह काटेंगे, चार दूनी आठ और चार तिया बारह, कितना आ जाएगा दोस्तों, दो बटा तीन, ठीक है, दो बटा तीन। फिर ये दो बटा तीन किसमें हो जाएंगे दोस्तों, ये वर्ष में हो जाएंगे, ये ध्यान रखें, ये दो <laughs> दो बटा तीन क्या है <coughs> वर्ष में हो जाएंगे। फिर, फिर जल्दी से सॉल्व करें। और आगे इसमें क्या पूछा, साधारण ब्याज। दोस्तों साधारण ब्याज, साधारण ब्याज का सूत्र आपने बहुत पहले पढ़ रखा है। साधारण ब्याज का मतलब मूलधन इंटू समय इंटू दर बट्टा सौ, ठीक है। साधारण ब्याज का फॉर्मूला आपको बहुत पहले ही आता है। साधारण ब्याज का मतलब है पी का मतलब हो गया प्रिंसिपल यानी मूलधन, इंटू are का मतलब rate of interest, into T का मतलब समय, और अपॉन हो जाएगा सौ। तो दोस्तों अपन को ब्याज निकालना है, पी अपने पास मूलधन दे रखा सात हजार दो सौ, रेट ऑफ इंटरेस्ट दे रखी है चार प्रतिशत, समय दे रखा दो बटा तीन, दो बटा तीन का मतलब है दो ऊपर रहेगा और तीन उसके नीचे जाएगा, ये ध्यान रखना। ये टू बट्टा इसी का जो तीन था मैंने यहाँ जस्ट उसके नीचे तीन लिख देता हूं, और ये सौ का सौ। जल्दी से इसे सॉल्व करें दोस्तों, ये दो जीरो से ये दो जीरो कट चुके हैं, ठीक है। यहाँ पे तीन, तीन का इसमें भाग देते हैं तो तीन दूनी छः, ठीक है, फिर एक, और फिर कितनी बार चला जाएगा बारह में, चार बार, तीन दूनी छः, तीन तीन नौ और तीन चौके बारह। तो मेरे पास में आया चौबीस इंटू चार इंटू दो। अब इनको आपको सिर्फ क्या करना है, गुणा करना है, जितना शॉर्ट कर सकते हैं उस उतना शॉर्ट करें। चौबीस इंटू आठ करेंगे तो चौबीस इंटू आठ करेंगे तो दोस्तों कितना आ जाएगा, जल्दी से बताएं। चौबीस इंटू आठ तो आपको आना चाहिए, चौबीस इंटू आठ करेंगे तो टोटल हो जाएगा अपने पास में एक सौ बानवे। क्या एक सौ बानवे आ रहे हैं? देखो आठ चौक बत्तीस का दो हासिल की तीन, और आठ दूनी सोलह, सत्रह, अट्ठारह और उन्नीस, यानी एक सौ बानवे। तो ऑप्शन दे रखा दोस्तों एक सौ नब्बे, एक सौ इक्यानवे, तीसरा एक सौ बानवे और चौथा ऑप्शन दे रखा एक सौ तिरानवे। तो अपना आंसर आया दोस्तों एक सौ बानवे, जो सी दे रखा वही क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। इसी तरीके से आपको सोल्व करना है, जैसा पर्सन बोलता है अपन को उसी तरीके से चलना है, ठीक है दोस्तों। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है।
एक त्रिभुज का क्षेत्रफल, तो दोस्तों एक त्रिभुज का क्षेत्रफल दे रखा है चौरासी वर्ग मीटर है तथा आधार चौदह मीटर है, तो उसकी ऊंचाई है। पटवार एग्जाम 2013। दोस्तों ये सारे जो क्वेश्चन है वो पटवार एग्जाम 2013 में आए हुए हैं। इसी तरीके से आप खुद देख सकते हैं, पेपर उठाकर देख सकते हैं, ये सारे क्वेश्चन आए हुए हैं, इसको सोल्व करना है। तो दोस्तों एक त्रिभुज का क्षेत्रफल, इसमें देखो त्रिभुज का क्षेत्रफल दे रखा है, त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना है दोस्तों, यहाँ पे त्रिभुज का क्षेत्रफल दे रखा है आपका चौरासी वर्ग मीटर, ठीक है। फिर तथा आधार दे रखा है चौदह मीटर, यहाँ पे आधार आपका दे रखा है चौदह मीटर। तो पूछा क्या है, उसकी ऊंचाई पूछिए दोस्तों, यहाँ पे आपकी पूछी है क्या, ऊंचाई। बहुत बहुत इजी क्वेश्चन है। आपने पिछले जो भी आपके स्कूलिंग लेवल की है उसके अंदर त्रिभुज का क्षेत्रफल आपने बहुत अच्छे से निकाला है और त्रिभुज का क्षेत्रफल का सूत्र आपको आता है। त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर क्या होता है, एक बट्टा दो इंटू आधार इंटू ऊंचाई, बस यही करना है। त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर एक बट्टा दो इंटू आधार इंटू ऊंचाई। अब इनमें से कौन कौन सी जो संख्या दे रखी है वहीं पे पुट कर देना। तो त्रिभुज का क्षेत्रफल दे रखा है चौरासी बराबर एक बट्टा दो, आधार आपका दे रखा है चौदह और आपको ऊंचाई आपको क्या करनी है, निकालनी है। जिधर साइड से जो चीज निकालनी है उस साइड के जो भी संख्या है दूसरी साइड में जाके भाग में चली जाएगी, ध्यान रखें। चौरासी इंटू दो बराबर चौदह इंटू क्या हो जाएगा, ऊंचाई। जब ऊंचाई निकालनी है तो चौदह कहाँ चली जाएगी, नीचे चले जाएंगे। तो ये हो गया मेरे पास में चौदह इधर से नीचे चले गए दोस्तों, और ऊंचाई निकालते हैं तो ये हो जाएगा दो से काटेंगे तो सात और ये सात से काटेंगे तो बारह। तो यहाँ पे ऊंचाई जो प्राप्त होगी दोस्तों वो कितनी हो जाएगी, बारह। क्या ऑप्शन में आपके बारह दे रखा है, पहला ऑप्शन दे रखा है दस मीटर, दूसरा दे रखा बारह मीटर, तीसरा ऑप्शन दे रखा है चौदह मीटर और चौथा ऑप्शन आपके पास में दे रखा है दोस्तों सोलह मीटर। तो क्या आंसर हो जाएगा, ब जो दे रखा है बारह मीटर, वही अपना राइट आंसर है। तो दोस्तों इसी तरीके के क्वेश्चन आपके पटवार एग्जाम में आने वाले हैं, ज़्यादा बहुत टफ नहीं आने वाले हैं, बहुत इजी आने वाले हैं। आपने जो पिछले टेंथ से जो भी सिक्स से लेकर टेंथ तक पढ़ा है उसी में से क्वेश्चन आने वाले हैं। आप खुद प्रैक्टिस करें और takshshila academy jodhpur आपके लिए लेके आई है पटवार से रिलेटेड संपूर्ण टेस्ट सीरीज, तो उसको आप ज्वाइन करें। वीडियो कैसा लगा दोस्तों, लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें।